ऐसा क्या करना है हमें कि हम अपना CMA Foundation का जो
जून 2024 के अटेम्प्ट में डेफिनेटली
101% पास कर लें। पेपर पे लिखवा लेना, आप डेफिनेटली पास हो जाओगे अगर जो मैं स्ट्रेटजी बोल रही हूँ आप उसको अच्छे से फॉलो करते हैं तो। तो जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट योर स्टडीज। देखिए बेटा, बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने स्टडी स्टार्ट कर दी है, बहुत अच्छी बात है, शायद उनका सिलेबस भी एंड होने वाला होगा, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन अभी भी बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो सोच रहे होंगे कल पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे, या पेपर के एक महीना पहले शुरू करेंगे पढ़ना। तो बेटा अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं ना, तो प्लीज माइंड से ये बात हटा दो। बहुत से स्टूडेंट्स को लगता है कि CMA Foundation का पेपर एमसीक्यू बेस्ड है, ठीक है, इसमें तो एमसीक्यूज आते हैं, चार ऑप्शंस ही तो है, उनमें से एक ही तो सिलेक्ट करना है, बहुत इजी है। जबकि ऐसा नहीं होता बेटा, चार ऑप्शंस होंगे डेफिनेटली हर एक क्वेश्चन के, लेकिन चारों ऑप्शंस आपको सेम लगेंगे, आपको लगेगा ये चारों ऑप्शंस ही आंसर हैं इसके, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के। तो बल्कि एमसीक्यू में क्वेश्चन कहीं से भी उठकर आ सकता है मॉड्यूल में से, तो इसीलिए एमसीक्यू में तो हमें और ज्यादा फोकस्ड हो जाना चाहिए, उसमें डीपली अंडरस्टैंडिंग चाहिए कॉन्सेप्ट्स की। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है बेटा, इस पेपर को, CMA Foundation के अटेम्प्ट को इतना ज्यादा इजी मत समझें, ठीक है। जो टाइम है उसको प्रॉपर यूटिलाइज करें और आज से ही अपनी स्टडीज को स्टार्ट कर दें। जैसे कि हम जानते हैं सिर्फ two months are left now, तो हमें इन टू मंथ्स का प्रॉपरली यूटिलाइजेशन करना है, जिससे कि हम सिर्फ अटेम्प्ट को पास ना करें लेकिन बढ़िया स्कोर भी लेकर आए। तो बेटा जो भी बच्चे अभी सोच रहे थे कि नहीं बाद में स्टडी स्टार्ट करेंगे, तो प्लीज आज ही से अपनी स्टडीज को स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि टाइम ऑलरेडी बहुत ज्यादा कम है। चलिए नेक्स्ट अब क्या है, फोकस ऑन कॉन्सेप्ट क्लैरिटी। देखिए आपको मॉड्यूल को ही सिर्फ गो थ्रू करना है, कोई और रेफरेंस बुक रेफर करने की बिल्कुल नीड नहीं है। मॉड्यूल इज इनफ। जो मॉड्यूल आपको आईसीएमएआई ने प्रोवाइड कर रखा है, जो आपका स्टडी मटेरियल है, दैट इज इनफ। वो बिल्कुल मैजिकल सोर्स है for the preparation of CMA foundation, magical source. Okay, तो आपका मॉड्यूल बेटा बहुत अच्छा है। आपके मॉड्यूल में लैंग्वेज इस तरीके से दी है कि आपको कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी बहुत अच्छे से हो जाएगी, आपको अंडरस्टैंडिंग लेवल बहुत अच्छे से डेवलप हो जाएगा। तो लैंग्वेज बिल्कुल अंडरस्टैंडेबल है उसके अंदर।
इससे क्या होगा, आपको हर एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो आपको मॉड्यूल गो थ्रू करना है। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारी रेफरेंस बुक्स रेफर करने लग जाते हैं, चार पांच रेफरेंस बुक रेफर कर रहे हैं, तो बेटा उसकी कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। आप सिर्फ अपना मॉड्यूल रेफर करो, that is enough, that's the magical source. वही आपको हेल्प कर सकता है पूरा का पूरा इस अटेम्प्ट को क्लियर करने में, ठीक है। तो मॉड्यूल के चैप्टर्स को रीड आउट करो, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पे फोकस करो, अंडरस्टैंडिंग लेवल डेवलप करो for all the topics develop. तो यहाँ पर बेटा ध्यान रखना, कोई भी टॉपिक आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड है और कहीं से भी आ सकता है। मोर ओवर आपको टॉपिक इसलिए भी नहीं छोड़ना है क्योंकि, क्योंकि सीएमए एक प्रोफेशनल कोर्स है और प्रोफेशनल कोर्स में से हमें कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ना चाहिए। प्रोफेशनल कोर्स का एक एक टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो focus on concept clarity, chapters को तब तक पढ़ो जब तक आपको वो चैप्टर्स अच्छे से समझ में नहीं आते हैं, ठीक है। Next, don't ignore the module questions. देखिए बेटा, आपका जो मॉड्यूल है उसके बैक एक्सरसाइज पे क्वेश्चंस है, ट्रू फॉल्स की फॉर्म में, मैच द फॉलोइंग्स की फॉर्म में, एमसीक्यूज की फॉर्म में, राइट। तो आपको वो मॉड्यूल के क्वेश्चंस को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। जनरली बहुत से बच्चे क्या करते हैं, चैप्टर रीड आउट कर लिया, हाँ समझ आ गया, बहुत है, छोड़ देते हैं, फिर उसकी बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चंस ही नहीं देखते। ऐसी गलती हमें बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि बेटा क्वेश्चंस देख के भी कई बार बहुत सी चीजें होती हैं जो हम नहीं सीखते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन से ही आपको बेसिकली पता लगेगा कि आपको चैप्टर कितना समझ में आया है। तो एक एक क्वेश्चन ऑफ मॉड्यूल को आपने अच्छे से करना है, मॉड्यूल क्वेश्चन को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। और एक बहुत ही जबरदस्त बात यहाँ पे बताती हूँ कि जो अभी अटेम्प्ट हुआ था CMA Foundation का, उसमें बेटा 90% क्वेश्चन मॉड्यूल के बैक एक्सरसाइज से आए हुए थे। आप पिछला क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो इकोनॉमिक्स का या किसी भी चैप्टर का, आप देखोगे 90% क्वेश्चन मॉड्यूल के बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चंस है, ठीक है। सो मैं आपको ये बोलूंगी ये मैजिकल क्वेश्चन है मॉड्यूल के क्वेश्चंस हमारे लिए, तो इसका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। Next, make your own short notes. देखिए बेटा, जैसे ही आप चैप्टर को रीड आउट कर लेते हो, साथ साथ रीडिंग कर रहे हो, टॉपिक को समझ रहे हो, वैसे वैसे ही साइड बाय साइड अपने शॉर्ट नोट्स भी बनाते चलो, ठीक है। लेंदी नोट्स हमें नहीं बनाने क्योंकि इसमें एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, तो शॉर्ट नोट्स आपको बनाने हैं। शॉर्ट नोट्स आपको हेल्प करते हैं बेटा क्विक रिवीजन करने में at the time of examinations, ठीक है, आप बार बार तो नहीं मॉड्यूल उठा के देख सकते पूरा का पूरा, राइट। आपको क्विक रिवीजन करनी पड़ेगी एक बार, ठीक है, मॉड्यूल अच्छे से देखा पूरा का पूरा ए टू जी हमने मॉड्यूल देखा, लेकिन बार बार मॉड्यूल को देखना तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि मॉड्यूल बहुत ज्यादा लेंदी है, राइट। तो इसीलिए जैसे जैसे आप स्टडी कर रहे हो टॉपिक्स वैसे वैसे अपने शॉर्ट नोट्स बनाते चलो। और जब एक बार आपने टॉपिक को अच्छे से समझ लिया, हर एक टॉपिक को, चैप्टर को अच्छे से समझ लिया, उसके बाद आपने ऑलवेज शॉर्ट नोट्स ही देखने हैं उसके, ठीक है। नेक्स्ट, मल्टीपल रिविजन्स पे फोकस करना है बेटा। जनरली क्या होता है, हम चीजें रीड तो करते हैं, समझते भी हैं, लेकिन आपने देखा होगा दस दिन बाद या पंद्रह दिन बाद हम वो चीजों को भूल जाते हैं जो हमने पढ़ी थी। मतलब हम रिटेन नहीं कर पाते चीजों को। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है बेटा क्योंकि हम रिविजन्स नहीं करते। रिविजन्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिवीजन से आपकी रिटेंशन पावर डेवलप होती है, आपको चीजें याद रहती हैं जो आप पढ़ रहे हो इस टाइम पे, तो इसीलिए रिवीजन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको बोलूंगी बेटा, लेट सपोज आपने स्टडी नोट नंबर वन किया, ठीक है, स्टडी नोट नंबर वन पूरा प्रिपेयर करने के बाद आप स्टडी नोट नंबर टू पर जा रहे हो, स्टार्ट करने वाले हो स्टडी नोट नंबर टू, तो एक बार दोबारा से स्टडी नोट नंबर वन को रिवाइज कर लेना। जब स्टडी नोट नंबर टू आपने ओवर किया और आप स्टडी नोट नंबर थ्री की प्रिपरेशन पे जाने वाले हो, तो स्टडी नोट नंबर वन और टू दोनों को अच्छे से रिवाइज कर लेना। फिर जब स्टडी नोट नंबर फोर पे जाओगे आप, ठीक है, तो आप स्टडी नोट नंबर वन टू थ्री तीनों को दोबारा से रिवाइज कर लेना। तो इससे क्या होगा, बार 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 आपकी रिविजन्स होती जाएंगी। एंड बिलीव मी, जैसे ही नेक्स्ट साइकिल आएगी रिवीजन की, एवरी नेक्स्ट साइकिल में आपको कम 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 टाइम लगेगा रिवीजन करने में, क्योंकि आपने वो चैप्टर बहुत बार गो थ्रू कर लिया, आपने एक पर्टिकुलर स्टडी नोट बहुत बार गो थ्रू कर लिया। और इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज्यादा डेवलप हो जाएगा। बहुत से स्टूडेंट्स बेटा ऐसे होते हैं जिन्होंने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करी थी, लेकिन एग्जाम टाइम में जैसे ही बैठते हैं तो नर्वस होने के कारण सारी चीजें भूल जाते हैं, राइट। तो वहां पर मल्टीपल रिविजन्स काम आती हैं। मल्टीपल रिविजन्स आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप करने में आपका हेल्प करती हैं, ठीक है। और सिर्फ रिवीजन नहीं करनी है, आपको टेस्ट भी देने हैं बेटा। अगर आप टेस्ट देंगे तो आप अपने आप को टाइम टू टाइम इवेलुएट कर पाएंगे। तो मैं तो आपको ये बोलूंगी हर टेन डेज में एक टेस्ट जरूर दो, ठीक है, जिसमें आप अपने आप को सेल्फ इवेलुएट करो। मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स क्या करते हैं, टेस्ट को स्किप करना चाहते हैं। जिस दिन ट्यूशन में टेस्ट है तो ठीक है, नहीं जाएंगे आज ट्यूशन क्लास में, आज अटेंड नहीं करेंगे हम tuition class, which is wrong. Test को बेटा प्रेफरेंस पे रखो, तभी कुछ अच्छा अचीव कर सकते हो। टेस्ट से ही डरोगे तो कुछ अच्छा अचीव नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो टेस्ट भी जरूर देना है।
नेक्स्ट, अब यहाँ पर मैं बताने वाली हूँ आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस पे फोकस करना है जिससे कि आप सीएमए का अटेम्प्ट फर्स्ट टाइम में क्लियर कर जाओगे। तो सबसे पहला मॉड्यूल क्वेश्चन। मॉड्यूल क्वेश्चन तो मैंने आपको अभी बताया था बेटा, ये क्या है, ये तो मैजिकल क्वेश्चंस हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया 90% क्वेश्चन पेपर इन्हीं क्वेश्चन से बना हुआ होता है। बिट क्वेश्चन जरूर कर लेना, ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कर लेना एंड इलस्ट्रेशंस कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स मैं आपको बताऊंगी, हमारा जो चैनल है वो आपको अपडेट्स देता रहता है। लाइक सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट आपको चाहिए होगी कि आपका एडमिट कार्ड कब रिलीज होगा, राइट। तो जैसे ही रिलीज होगा हमारे चैनल पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। जनरली ये 15 डेज पहले आता है आपके पेपर के, ठीक है, और जैसे ही रिलीज होगा हमारा चैनल आपको इन्फॉर्म कर देगा। और अगर आप अभी वीडियो देखना चाहते हैं about how to download the admit card, ठीक है, तो वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर है, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, हम वीडियोस डालते रहते हैं जिसमें आपको हम टाइम टू टाइम स्ट्रेटजीज बताते रहते हैं। लाइक 3 मंथ्स रह गए तो 3 मंथ्स की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि आप अच्छा स्कोर कर सको, ठीक है। और अगर 2 मंथ्स रहेंगे तो 2 मंथ्स की स्ट्रेटजी हमारे चैनल पर आ जाएगी। तो आपको स्ट्रेटजी टाइम टू टाइम मिलती रहेगी for all the 4 subjects, paper 1, paper 2, paper 3 and paper 4। साथ ही में हम लोग वीडियोस डालते रहते हैं एमसीक्यूज के ऊपर, ठीक है। एमसीक्यू किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर के उठाकर या मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 एमसीक्यूज या मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 एमसीक्यूज, तो ऐसे हम एमसीक्यूज की भी वीडियोस बेटा डालते रहते हैं जो कि आपके लिए काफी यूजफुल होने वाली है। तो बेटा इस चैनल के थ्रू हम पूरी कोशिश करते हैं कि आपको बढ़िया से बढ़िया कंटेंट प्रोवाइड किया जा सके ताकि आपका जो CMA Foundation की जर्नी है वो काफी इजी हो जाए। तो if you want to make your journey for CMA Foundation easy, then please subscribe the channel. And if you really find this video useful, then please like the video. And यहाँ पर बेटा सेशन को एंड करना चाहूंगी। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में with another useful content. Till then, bye bye, take care, जय श्री श्याम।